Welcome back दोस्तों, कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। सो फाइनली गाइस, आज का ये ब्लॉग ये है मेरा कि जैसा कि मैं ब्रूनो को झारखंड लेके गया था, सो, उसकी वीडियो मैं एडिट नहीं कर पाया, तो फाइनली उसकी वीडियो मैं आज एडिट कर रहा हूँ। तो इस वीडियो में आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी कि आप अपने डॉग को कैसे ले जा सकते हो बाय train, train में आप कैसे ले जा सकते हो। और मैं मतलब कोई फर्स्ट एसी करके नहीं ले गया था, मैं ले गया था डॉग कैबिन जो होता है, ठीक है, गार्ड रूम जो होता है, तो उसमें एक डॉग का चैम्बर होता है बना हुआ, अलग से बॉगी होता है, तो मैं अपने डॉग को उसमें लेके गया था। तो इस वीडियो में आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी, पूरी डिटेल मिल जाएगी कि आप किस तरह से ले जा सकते हो, कितनी प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है आपको, एक्चुअली में मैंने क्या क्या फेस किया है वो सारा मैं इस वीडियो में आपको कवर करूंगा। सारी चीज़ें मैं बताऊंगा, पेपर वर्क के बारे में, कैसा पेपर होता है, किस तरह से होता है, क्या क्या एक एक प्रोसीजर। तो इस वीडियो में आपको सारी सारी जानकारी मिल जाएगी कि कैसे क्या क्या प्रोसीजर है। सो, सबसे पहले आप ये वीडियो देखो कि वहाँ पे कैसा लोकेशन है, क्या है, उसके बाद मैं धीरे धीरे आपको सारी चीज़ें बताता जाऊंगा। पहले आप वीडियोस देखो।
सो गाइस, इस तरह की कुछ कैबिन होती है आपके डॉग की। इसमें छोटा सा आप देख सकते हो रूम बना हुआ है जिसके अंदर आपको अपने ब्रूनो को रखना है, मतलब अपने डॉग को रखना है। सो, इस पे मैंने अपने खाना और पानी डाल दिया। इसकी सारी वीडियो मैं शूट नहीं कर पाया क्योंकि दिल्ली में जब मैं जा रहा था तो काफ़ी ज़्यादा बारिश हो रही थी, काफ़ी ज़्यादा।
जाओ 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 ब्रूनो, जाओ अंदर जाओ, जाओ अंदर जाके खा लो जाओ। अभी सर है दो चार मिनट टॉयलेट वगैरह करा देते हैं।
नहीं नहीं, अब समय खत्म है, दस मिनट का गाड़ी लेट है।
अच्छा हाँ,
आपका आया तो इसी बोला आपको करा देना चाहिए था पहले तो।
नहीं थोड़ा टॉयलेट वगैरह नहीं किया है ना। ब्रूनो चलो अंदर चलो, जाओ खाना खा लो, जाओ आओ, चलो आ जाओ, फिर आएंगे दोबारा बेटा, फिर दोबारा आएंगे, आओ आओ, चलो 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 खाना खा लो, चलो फिर आएंगे, फिर आएंगे बेटा, फिर थोड़ी देर में आएंगे। चलो अंदर चलो, अंदर चलो, चलो ना, चलो आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ, आएंगे बेटा, फिर आएंगे, चलो चलो आ जाओ आ जाओ आ जाओ, चलो। नहीं जाएगा हाँ तो फिर घर कैसे पहुंचेगा? चलो जल्दी चलो,
जीरो एक ग्यारह का गार्ड बोल रहा हूँ।
फिर चलो अंदर जाओ जाओ। ये अच्छा ठीक है, ठीक है, डर रहा डर रहा
डर रहा है? अच्छा अच्छा, यहीं बैठे, यहीं बैठे, ठीक है, यहीं बैठे, चलो। डर लगता है, डर लगता है, हाँ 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 बेटा, बैठ यहीं बैठ, खाना खा लो, जाओ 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 अंदर जाओ, जाओ खाना खा लो, जाओ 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 खाना खा लो, जाओ मम्मा खा लो, खा लो। फिर अच्छा लो ना, यहाँ ला देंगे, यहाँ ला, यहाँ ला दे रहे, देखो देखो इधर देखो, इधर देखो, इधर देखो, ये लो, आराम से आराम से जाओ, आराम से।
हे गाइस, तो जैसा कि आपने देखा कि मैंने ब्रूनो को उस समय मैं ब्रूनो को खाना खिलाने के लिए गया था, क्योंकि मेरी ट्रेन थी सुबह छः बजे की और मैं करीबन दोपहर में एक बजे के करीबन मैं उसे खाना देने के लिए गया था। सो, खाना देने के लिए मैंने खाना उसे दिया और अंदर मैंने उसके बाउल में अंदर रख दिया, बट मैं उसे बाहर भी निकाला था थोड़ा सा बाहर, क्योंकि वो फ्रेश हो जाए। मैंने टॉयलेट कराने के लिए सोचा था निकालूंगा, बट वो जो गार्ड था उसने टॉयलेट कराने नहीं दिया, बोला कि आप बाहर नहीं ले जा सकते हो, ये मेरी प्रॉपर्टी है, अभी मतलब मेरी जिम्मेदारी है तो आप बाहर नहीं ले जा सकते हो। तो उसने मुझे बाहर ले जाने नहीं दिया। और मेरे ब्रूनो का एक आदत खराब है कि वो बाहर टॉयलेट नहीं करता है जब तक, मतलब रूम के अंदर टॉयलेट नहीं करता है। सो उसने टॉयलेट नहीं कराने दिया। फिर उस जो मैंने अंदर खाना दिया तो जैसा कि आपने वीडियो में देखा उसने नहीं खा रहा था वो, क्योंकि वो उससे बहुत ज़्यादा डर लग रहा था अंदर में, क्योंकि पहली बार थी तो वो तो चला गया, उसे समझ में नहीं आया। पर जब मैंने उसे निकाला और दूसरी बार डाल रहा था तब वो डर गया था बहुत ज़्यादा, तो नहीं जाने खोज रहा था। ऐसा कि कोई दिक्कत नहीं थी, ठीक है, बट डर गया था। तो फाइनली मैंने एक घंटा डेढ़ घंटा मैं उसके साथ बैठा हूँ, एक डेढ़ घंटा उसके साथ बैठा, खिलाया उसे, फिर मैंने खाना बाहर निकाला, फिर बाहर जाके वो खाया। भूख, क्योंकि भूख तो उसे लगी थी बट वो डर के मारे खा नहीं रहा था। तो फिर मैंने खाना को जब बाहर निकाला तब उसने खाया, पानी पी। और पानी से याद आया एक चीज़ मैं बताऊंगा, जब भी आप अगर इस तरह से आप डॉग को अपने ले जा रहे हो, तो जैसा कि मेरे पास बाउल था खाने का, पानी का, सो खाने का तो ठीक है बट पानी का बाउल आप ऐसा मत ले जाना। क्यों? क्योंकि जो छोटा बाउल होता है, ठीक है, जब ट्रेन चलता है तो ट्रेन हिलता काफ़ी ज़्यादा है, तो उससे ना पानी छिलक के गिर जाता है नीचे। सो आप डालोगे पानी और वो सारा गिर जाएगा। तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप जब भी ले जाओ तो खाने के लिए तो ठीक है, बट पानी के लिए कोई ऊंचा हाइट का और हेवी होना चाहिए। मतलब हेवी इसलिए अगर वो नॉर्मल हल्का रहेगा तो आप मतलब वो ऐसे हिलेगा तो वो गिर सकता है। तो आप इतना लिमिट रखना कि वो जल्दी गिरता भी ना हो और उसमें पानी की क्वांटिटी ज़्यादा आए, ताकि ये आराम से पी सके। क्योंकि आप बार बार नहीं जा सकते हो, आपकी बॉगी कहाँ होगी कहाँ नहीं, और आप बार बार जाने ना खुद भी नहीं चाहोगे, क्योंकि आप जाओगे बच्चा भी परेशान होगा। ऐसे क्या है वो सोया रहेगा, उसका ध्यान नहीं रहेगा उतना, वो दिन भर सो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है उसको। बट आप बार बार जाओगे तो उसे भी थोड़ा सा लगने लगेगा कि कहाँ चला गया छोड़ के ऐसे।
एक बार के लिए वो समझ जाएगा, तो आप बार बार मत जाना, एक बार जाओ आप इनफ, एक बार जाओ खाना दो, उसके बाद डायरेक्ट आप जब, अगर आपका लंबा सफ़र ज़्यादा लंबा है तो ठीक है, वरना आप एक बार भी जा सकते हो। एक बार डॉग को उस समय एक बार खिला दो, इनफ होता है। सो ये है। और दूसरी चीज़ है कि फिर जब मैं उसे दूसरी बार मतलब अंदर डाल रहा था तो वो जा नहीं रहा था, बहुत ज़्यादा मुझे प्रॉब्लम हुई है अंदर उसे डालने में। फिर फाइनली मैंने जैसे तैसे करके इसको अंदर डाला और डालने के बाद डालने के बाद फिर मैं अपने कैबिन में चला गया था। और उसके बाद मैं सिर्फ फाइनली गया हूँ उसको, जब मेरी ट्रेन रुक गई आने वाली थी, तो उससे मैंने एक स्टॉपेज पहले मैं गया उसको, मतलब क्योंकि मेरे पास सामान काफ़ी ज़्यादा हेवी था तो मैं सोच रहा था और स्टॉपेज बहुत कम, मतलब ज़्यादा टाइम की नहीं थी, तो मैंने इसीलिए एक स्टॉपेज पहले ही मैंने सारा बैग वैग पैक करके और मैं उसके उसके पास चला गया उसे लेने के लिए। तो आप उसकी वीडियोस देखो आप, और फिर फाइनली मैं आपको सारी चीज़ें प्रोसीजर, सारे जो भी प्रोसीजर है वो मैं बताऊंगा।
सो गाइस अभी मैं जा रहा हूँ, अब मेरी दो स्टॉपेज बस रह गई है। सो, अभी मैं पह, जो पहला दूसरा स्टॉपेज है उसमें मैं ब्रूनो को जाके मतलब ब्रूनो के रूम में चला जाऊँगा, कैबिन में, और जो लास्ट स्टॉपेज है उसके बाद फिर मैं उतर जाऊँगा वहाँ पे, क्योंकि सामान मेरे पास काफ़ी ज़्यादा और मुझे टाइम लगेगा।
चलो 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 चलो, आ जाओ सब। सर डॉगी
क्या पानी वानी पिलाओ क्या?
नहीं नहीं, नेक्स्ट स्टॉपेज में उतरना है,
अरे अभी धनबाद आएगा, आसनसोल नहीं उतरोगे तो वहाँ थोड़े मिलेगा।
धनबाद में ही उतरूंगा।
तुम्हारा बुक आसनसोल के लिए है ना,
तो धनबाद में भी स्टॉपेज मतलब मैंने दोनों कर रखा है कि अगर कहीं गलती से ये छूट गया तो आसनसोल उतर सकूं। तो
ऐसा नहीं होता है। बुक तुमने आसनसोल किया है ना, तो आसनसोल ही मिलेगा
हाँ किया है। अरे तो रुक तो सकता हूँ ना सर, रुक तो सकता हूँ, फिर जाऊँगा, फिर एक ही बार निकाल लूँगा।
बुक। अगर धनबाद करता ना, हाँ नहीं तो इसमें मेरा ड्यूटी खत्म हो गई, गार्ड साहब आ रहे हैं, उनसे पूछ लोगे, है ना।
कोई नहीं, मैं बात कर लूँगा।
बैठ जाओ। कहाँ पे है तुम्हारी जगह, कहाँ है तुम्हारी?
एस फोर है।
अच्छा, बुकिंग जो करते हैं ना वो क्योंकि वो,
अच्छा नहीं मतलब क्या है ना, मैं कुआं डूबी में उतरता हूँ, ठीक है, तो मेरा दोनों नज़दीक पड़ता है।
अच्छा तो धनबाद अगर रख लेता ना तो हो जाता।
हाँ अच्छा,
देखो गार्ड साहब आ रहे हैं।
नहीं क्या है ना, मेरे को कुआं डूबी में उतरना है, तो मैंने क्या है,
रहिए ना पहले, मेरा अपना काम पहले कर दीजिए।
हाँ जी करिए ना सर आप,
आप उसको
ठीक है कोई बात नहीं, हाँ कोई बात नहीं, दोनों मेरा पड़ेगा नज़दीक ही।
सर बोले ना,
हाँ बेटा हाँ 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 आ
आते लड़की आओ,
हाँ बेटा, वही रहो वही रहो, अंदर आओ अंदर आओ, यही है यही है यही है यही है।
हुजूम में गाना धरो,
बोलो कुछ नहीं कुछ नहीं कुछ नहीं बच्चा कुछ नहीं, थोड़ा देर और, इतना देर रहा ना, हाँ हाँ फिर बदमाशी नहीं करते बच्चू, ओ ओ बदमाशी नहीं करते, गंदी बात, फिर गंदी बात, हल्ला नहीं।
देख रहे हैं आप समझ
निकाल लो सर।
हाँ निकालो।
हाँ जल्दी करा ना, आगे जल्दी कराएगा।
फ्रंट के रियर में है,
फ्रंट का रियर, फ्रंट का रियर खोलेगा, फ्रंट का रियर
और यहाँ पर दोनों में
पीछे दोनों।
रुको रुको,
हट दिए।
चलो इधर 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 इधर, चलो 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 चलो, नहीं अच्छा रुक जाओ, आ जाओ आ जाओ आ जाओ, ए
लाइट जलाइए, लाइट जलाइए थोड़ा पीछे।
ए, ए, आ गया आ गया, इधर इधर इधर। सो गाइस, तो सबसे पहली बात मैं ये बता दूं आपको, जैसा कि आपने वीडियो देख लिया, कोई मुश्किल काम नहीं है, इजी है, बट क्या क्या फेस करना पड़ सकता है आपको मैं ये चीज़ें बता दूं। तो आपको क्या क्या फेस करना पड़ेगा ये आप पहले जान लो। तो सबसे पहला चीज़ ये है कि आप सोचोगे कि जो इसका कैबिन है वो आपको पहले करवाना पड़ता है बुक, ठीक है। तो अगर मैं गया था दिल्ली से, ठीक है, और वो ट्रेन आ रही थी कालका से, तो मान के चलो कालका काफ़ी दूर है और दिल्ली, तो अगर उस ट्रेन में पहले से अगर डॉग आ रही होगी तो आपका डॉग नहीं जा पाएगा साथ में, चाहे आपका टिकट हो ना हो, नहीं जा पाएगा वो साथ में। सो, सबसे पहली चीज़ ये उम्मीद करना होगा कि आपका जो ट्रेन आ रहा है उसमें कोई डॉग ना हो, क्योंकि एक ही डॉग में, मतलब वो पूरे ट्रेन में एक ही कैबिन होता है डॉग के लिए, सिर्फ एक होता है। तो अगर कोई और ऑलरेडी वहां से आ रहा होगा, अगर आपका स्टॉपेज वहीं से है, मान के चलो कि जो भी ट्रेन में आप जा रहे हो वो ट्रेन वहीं से खुलती है, तब तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगी, आप पहले जाओ। अब आप सोचोगे कि मैं ट्रेन का जो बुकिंग है वो दो दिन पहले, चार दिन पहले पहले करवा के रख लूंगा तो वो टिकट मेरा हो जाएगा, नहीं होगा ऐसा कुछ। आपका जो आप जब इसका बुकिंग करोगे उसका बुकिंग कब होगा, अगर आपका ट्रेन है बाईस तारीख को, इक्कीस तारीख को, जो भी तारीख को है, उसी दिन इसका बुकिंग होगा। उसी दिन ट्रेन खुलने के चार घंटे पांच घंटे पहले बुकिंग होगा। या मान के चलो कि ट्रेन वहां से जितने बजे भी खुल रहा है, सो आपका ट्रेन मान के चलो ट्रेन वहाँ इक्कीस तारीख को खुल रहा है, आपका आपको बाईस तारीख को चढ़ना, मतलब वहां से आते आते बाईस हो जाएगा, तो आपका बाईस तारीख को ही इसका टिकट बनेगा, डॉग का टिकट बनेगा। आप सोचोगे कि इक्कीस का बनवा लूँ, नहीं, आपका ट्रे आपका टिकट बाईस का है तो इसका भी बाईस का ही बनेगा। सो आपका ट्रेन जितने भी टाइम में है उससे आप तीन घंटे, चार घंटे, पाँच घंटे पहले जाके इसका टिकट करा सकते हो, बट डेट आपका जो ट्रेन का टाइम है उसी डेट में होगा इसका। जो मैंने सोचा था कि मैं पहले करवा लूँ तो ऐसा नहीं होगा। उसके बावजूद भी अगर आपका टिकट आ, मतलब आपने करवा लिया और अगर वहां से कोई डॉग आता है तो आपका जो पैसा है वो तो बर्बाद हो ही जाएगा और आपका भी नुकसान होगा। मतलब ऐसा कोई तय नहीं है कि वहां से डॉग आ रहा है कि नहीं, ये कोई नहीं बता सकता, क्योंकि ये कोई कंप्यूटर में अपडेट नहीं होता है इस चीज़ों के बारे में। सो, अगर कोई डॉग आ रहा होगा तो आपको उसी ट्रेन के स्टे आपका जो भी स्टॉप, मतलब जहाँ पे आपका स्टेशन है वहाँ पे ही आने के बाद ही पता चलेगा कि वहाँ से कोई डॉग है उसमें नहीं है। अगर नहीं है तो आपका डॉग जा सकता है, और अगर है तो कुछ नहीं कर सकते हो आप। फिर आपका डॉग को जो आपको या तो आप रिटर्न चले जाओ, नेक्स्ट दिन फिर ट्राई करो, वरना अगर पेरेंट्स है तो आप खुद चले जाओ और अपने डॉग को अपने पेरेंट्स के साथ भेज दो। मेरे साथ ये हो चुका है, मैं जब रिटर्न आ रहा था तब मेरे साथ सेम चीज़ हो गया। मैंने थर्ड ए सी का टिकट करवाया था क्योंकि टिकट मिल नहीं रहा था, तो थर्ड ए सी का टिकट कराया मैंने और मैं स्टेशन पे गया अपने डॉग को लेके। सो फाइनली वहाँ से वो हावड़ा कोलकाता से आ रही थी वो ट्रेन और मैं आसनसोल में था, तो वहाँ पहले से कोई डॉग था तो मुझे नहीं मिल पाया वो। फिर मेरा दोनों पैसा बर्बाद हुआ क्योंकि मैं तो अकेले आया था। फिर मैंने दूसरे दिन फिर से वही चीज़ किया, सेम प्रोसीजर सारी चीज़ें की, फिर जाके इस बार कोई डॉग नहीं आया तो मेरा डॉग आ सका। तो ये है। और एक डॉग अगर ऑलरेडी है उसमें तो दूसरा डॉग नहीं लेगा, कोई उपाय नहीं, क्योंकि गार्ड चेंज होते रहते हैं। तो कोई भी आप सोच लोगे कि गार्ड से बात कर लेंगे, ऐसे कर लेंगे, नहीं हो पाएगा, कोई उपाय नहीं है। सो आप ये चीज़ ज़रूर याद रखना कि अगर कोई डॉग होगा तो जब भी आप अकेले ट्रैवल करने की सोच रहे हो तो अपने पेरेंट्स या किसी को लेके ज़रूर आना, ताकि अगर ऐसा सिचुएशन होता है तो वो डॉग को ले जाए, आपका पैसा वेस्ट ना हो। और माइंड में ये ज़रूर रख लेना आप कि मेरा डॉग ज़रूरी नहीं है कि हम आज किया है टिकट तो आज जा सकता है। सो ये पहली चीज़ें हो गई।
दूसरी चीज़, पैसे कितने लगते हैं? तो गाइस पैसे लगते हैं, मैं करीबन गया था दिल्ली से, मेरे मतलब ढाई सौ के करीबन लगे थे, मतलब ज़्यादा पैसा नहीं है। आपके टिकट से नॉर्मल फिफ्टी परसेंट लगेगा इसका जो भी चार्ज है। वेट वेट का कुछ है खास सीन नहीं होता, नॉर्मल आप जाओगे पेपर वर्क होगा छोटा सा, मतलब आपका जो भी इसका वाइट कलर वलर, डेट वेट, टिकट का नंबर, ये सारी चीज़ें, एड्रेस वगैरह सारी चीज़ें फिल करनी है। फिल करके आप दोगे, वो बंदा मतलब जो भी है टिकट का जेरोक्स, आधार कार्ड चाहिए, इसका वैक्सीनेशन, मैं पेपर बता दूँ, पेपर में इसका वैक्सीनेशन जो होगा वो आपको चाहिए, डेट में होना चाहिए इसका वैक्सीनेशन। दूसरा चीज़ है, बहुत सारे जगह पे मान के चलो कि यहाँ से नहीं मांगे तो दूसरी जगह आपका हेल्थ सर्टिफिकेट मांगता है डॉग का। तो मैं जब दिल्ली से गया था तो दिल्ली में हेल्थ सर्टिफिकेट नहीं मांगा था, बट जब मैं रिटर्न आ रहा था तो हेल्थ सर्टिफिकेट मांगा था। तो आप ये भी बनवा लेना, ज़्यादा नहीं, एक सौ दो सौ रुपये लगेगा, कोई डॉक्टर से आप बनवा लेना, कोई बड़ा नहीं है, ताकि परेशानी हो इससे बढ़िया कि आप बना के चलो। सो पहला पेपर हो गया आपका टिकट, आपका आधार कार्ड, और उसके बाद आपका हेल्थ सर्टिफिकेट, और दूसरा वैक्सीनेशन, जो भी इसका वैक्सीन लगेगा, सुई लगेगा इसका, उसका आपको एक जो बुक मिलता है उसका जेरोक्स चाहिए। तो ये चार चीज़ें आपको लगेगी जब भी आप टिकट कराने जाओगे तो। बाकी और कोई दिक्कत नहीं, आप आराम से स्टेशन पे जब टिकट हो गई तो आप अपने स्टेशन पे ले जाओ, वहाँ पे वेट करो। क्योंकि और ये बॉगी कहाँ होती है, मैं ये बता, ये बॉगी सबसे लास्ट में होती है, सबसे लास्ट में। तो आप सबसे लास्ट में से लेके चले जाओ, वहाँ पे जब आएगी आपको पता चल जाएगा, ठीक है, सबसे लास्ट में होती है ये बॉगी। सो यही सारे हैं प्रोसीजर को, और कोई दिक्कत नहीं होगा। आप थर्ड ए सी, मतलब आपके पास अगर पैसा नहीं है तो आप इजीली ले जा सकते हो, कोई मतलब टेंशन नहीं होता। बस टेंशन इसी चीज़ का होता है कि डॉग, अगर कोई और डॉग आ गया तो बस इसी चीज़ का थोड़ा सा डर होता है, और कोई डर डर नहीं है। आ, बाकी मैंने एक्सपीरियंस कर लिया, बस परेशानी मुझे वही चीज़ हुई थी कि कोई डॉग आ चुका था आते समय मुझे, जब मैं रिटर्न दिल्ली आ रहा था तब। सो, और कोई दिक्कत नहीं हुई थी। सो फाइनली इस वीडियो में मतलब यही था। अगर आपको मज़ा आया हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। मज़ा मीन्स क्या, <laughs> अगर आपको मैंने नॉलेज दिया है सो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। सब्सक्राइब प्लीज़ करना, ऐसे ही और वीडियोस के लिए, और भी राइड की वीडियोस आती रहेगी। और और क्या है, शेयर कर दो, कमेंट करना, हाँ कमेंट ज़रूर करना। हो सकता है मैं कुछ भूल रहा हूँ बताना आपको, तो आपको कुछ दिमाग में आ रहा है कि हाँ मुझे ये पूछना है, तो आप कमेंट करके पूछ लो, ज़रूर कमेंट करूँगा मैं, ठीक है, ज़रूर बताऊँगा आपको। अगर मैं मेरे को पता होगा इस चीज़ के बारे में तो मैं आपको ज़रूर बताऊँगा। तो कमेंट ज़रूर करना, लाइक ज़रूर करना, सब्सक्राइब कर देना अगर आपका दिल बोले तो। इंस्टा पे फॉलो कर सकते हो आप, आपकी अगर मन हो तो। सो अब ज़्यादा बकलोली नहीं करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।